तो लो जी, एक बार फिर से SS rajamouli अपनी आने वाली फिल्म को लेकर चर्चाओं में बने हुए हैं एंड कंफर्म कर दिया गया है कि इनकी आने वाली अगली फिल्म का बजट कितना होने वाला है एंड इनकी फिल्म हम लोगों को कब तक देखने के लिए मिल जाएगी। देखो, अगर किसी फिल्म के साथ SS rajamouli का नाम जुड़ता है तो उस फिल्म को सुपरहिट होने से कोई नहीं रोक सकता। और मैं आप लोगों को बता दूं कि SS rajamouli की हाल में फिल्म ट्रिपल आर रिलीज हुई थी, जिस फिल्म ने काफी सारे रिकॉर्डों को ब्रेक किया। इसी के साथ फिल्म ने ऑस्कर भी जीत लिया एंड फिल्म के बारे में काफी इंटरनेशनल लेवल पर काफी ज्यादा बातें भी हुई। लेकिन अब बारी आती है किसी फिल्म के बारे में जिस फिल्म को जो है फ्रेंचाइज के रूप में हम लोगों के सामने पेश किया जाएगा, और ये दम सिर्फ और सिर्फ SS rajamouli में। मैं आप लोगों को बता दूं कि SS rajamouli की आने वाली अगली फिल्म का जो बजट है वो मात्र 100 करोड़, 200 करोड़, 500 करोड़, 1000 करोड़ नहीं होने वाला, बल्कि 2000 करोड़ भी नहीं होने वाला, इससे भी ऊपर होने वाला है। खबरें निकलकर सामने आ चुकी है। फिल्म में आप लोगों को mahesh Babu देखने के लिए मिलेंगे एंड फिल्म को जो है फ्रेंचाइज के रूप में बनाया जाएगा। फिल्म के टोटल आप लोगों को 3 पार्ट देखने के लिए मिलने वाले हैं एंड इनका पहला पार्ट कब रिलीज किया जाएगा, दूसरा पार्ट कब रिलीज किया जाएगा, ये सब कुछ आप लोगों को वीडियो में पता चल जाएगा। तो बस आप लोग वीडियो के साथ एंड तक बने रहना। सबसे पहले बात करते हैं SS rajamouli की आने वाली फिल्म का नाम क्या है। फिलहाल तो इस फिल्म का अनऑफिशियली नाम बताया जा रहा है SSMB29 एंड इस फिल्म का नाम का अनाउंसमेंट भी किया जाएगा एंड ये फिल्म हम लोगों को 2024 में या 26 में देखने के लिए मिलने वाली है। ट्रिपल आर के बाद ये इकलौती ऐसी फिल्म होने वाली है जिस फिल्म को लेकर लोग काफी ज्यादा एक्साइटेड है। फिल्म के साथ SS rajamouli का नाम जोड़ा गया है, यानी कि ये फिल्म भी सुपर डुपर हिट साबित होने वाली है। अब बात करते हैं फिल्म के बजट के बारे में। तो देखो, आप लोगों ने आज तक बॉलीवुड की जो फिल्में बनती हुई देखी है उन फिल्मों का बजट ज्यादा से ज्यादा 400 करोड़ होता है, लेकिन इस फिल्म का जो बजट है 400 करोड़, 800 करोड़ या फिर 1500 करोड़, 2000 करोड़ नहीं बल्कि 2100 करोड़ होने वाला है। हाँ, मैं ये सब कुछ हवा में नहीं बोल रहा, काफी बड़े बड़े जो न्यूज चैनल है उन्होंने भी कंफर्म किया है कि इस फिल्म का जो बजट है लगभग 2100 करोड़ के आसपास होने वाला है। बाकी मैं आप लोगों को बता दूं कि बॉलीवुड इंडस्ट्री की अब तक की सबसे बड़ी मूवी होने वाली है। इसी के साथ इस फिल्म के जो बाकी के पार्ट है वो आप लोगों को 2023 तक सब कुछ देखने के लिए मिल जाएंगे। एंड खबरें कुछ ऐसी निकलकर सामने आ रही है कि इस फिल्म की जो शूटिंग है उसे जंगलों में किया जाएगा एंड इसी के साथ इस फिल्म में हम लोगों को जो है इंडियन कल्चर को भी दिखाया जाएगा। हो सकता है कि भगवान श्री राम या फिर भगवान हनुमान जी का किरदार आप लोगों को फिल्म में देखने के लिए मिल जाए। बाकी आप लोग भी अपनी राय हमारे साथ जरूर शेयर कीजिएगा। सो दोस्तों, आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट जरूर कीजिएगा और अपनी पर्सनल राय भी हमारे साथ जरूर शेयर कीजिएगा। बाकी ऐसे और वीडियोस देखने के लिए आप हमें FACEBOOK पर, INSTAGRAM पर फॉलो कर सकते हो, TWITTER अकाउंट पर फॉलो कर सकते हो। एंड मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।